नमस्कार, मैं हूं विनय सिंह, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे जेपीएससी पर सबसे ताज़ा अपडेट की कि क्या 326 अभ्यर्थियों का जवाब मिल गया है हाईकोर्ट को और हिंदी अंग्रेजी को लेकर क्या कुछ होने वाला है, हाईकोर्ट ने कौन सा नया डेट दिया है जेपीएससी को जवाब देने के लिए। साथ ही साथ jtet को लेकर सबसे ताज़ा जानकारी बताएंगे। समीक्षा बैठक में जो सबसे नई जानकारी हम तक आई है ये आपको समझाएंगे। पंचायत सचिव और जो आंदोलन चल रहा है इस समय में रांची के मोरहाबादी मैदान में दूसरे अलग अलग संगठन का, उसका क्या कुछ होगा और सातवीं आठवीं नौवीं जेपीएससी को लेकर के क्या योजनाएं बनाई जा रही हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि छठी जेपीएससी पर इस बार हाईकोर्ट ने कड़े शब्दों में जेपीएससी से पूछा है कि उन्होंने हिंदी अंग्रेजी का नंबर क्यों जोड़ा गया। कृष्ण मुरारी चौबे की जो प्रार्थी थे उनके रिक्वेस्ट पिटीशन पर सुनवाई के दौरान जेपीएससी से जवाब पूछा गया कि आखिर हिंदी अंग्रेजी का नंबर क्यों जोड़ा गया, जबकि मेरिट लिस्ट में इसे नहीं जोड़ना चाहिए था। कृष्ण मुरारी चौबे ने कहा कि वो अनरिजर्व कैटेगरी के हैं और उन्होंने अच्छा नंबर लाया था, लेकिन हिंदी अंग्रेजी को क्वालिफाइंग के तौर पर उसने परीक्षा लिखा था, जिसके चलते उनका चयन नहीं हो पाया। ऐसे में उनके साथ अन्याय हुआ है, उनके जैसे कई बच्चों के साथ अन्याय हुआ है। माननीय उच्च न्यायालय से अनुरोध है कि वो इसको ठीक करे। जब जेपीएससी से पूछा गया, जेपीएससी ने कहा है कि 8 जनवरी को वो जवाब दाखिल करेगी, यानी कि जेपीएससी अपनी ओर से 8 जनवरी को बताएगी कि क्या सही है क्या गलत है। तो ये जेपीएससी के स्टेटमेंट के लिए थोड़ा इंतजार आप लोगों को करना होगा कि जेपीएससी अपने जवाब में क्या कहती है। हमारे पास जो सूचना है इसके मुताबिक जेपीएससी अपनी पुरानी रणनीति वाली ही स्टेटमेंट को दोहराएगी, जिसमें वो बताएगी कि उसने कुल प्राप्तांक 1050 लिख दिया था, इसलिए यहाँ पर किसी प्रकार की दिक्कत और समस्या नहीं होनी चाहिए। ये हमें लगता है कि जेपीएससी के पास में ये एक नई चीज़ें आ रही हैं। दूसरी चीज़ ये है कि जेपीएससी के पास में दूसरी चीज़ें ये भी आएगी कि वो ये बताएगी कि हमने मेंस में बताया था कुल प्राप्तांक कितना है और इसलिए उनको ये टेक्निकल ग्राउंड पर उनको वरीयता दिया जाए। हालांकि स्टूडेंट्स की ओर से कहा गया है कि विज्ञापन में साफ साफ लिखा गया था कि मेरिट लिस्ट प्रभावित नहीं होगा और ऐसे में ये बहुत बड़ा समस्या आ सकता है। हम तक जो खबर है इसके मुताबिक अधिकांश स्टूडेंट जो 326 हैं, इसमें से आपको पता ही होगा कि 80 लोग हमारे मार्गदर्शन में गए हैं और सारे लोगों को हमने जब बात किया तो अधिकांश लोगों ने एक नौकरी को छोड़ करके इस नौकरी में आए हैं, यानी कि वो लोग सरकारी सेवा में पहले थे उसे छोड़कर जेपीएससी में आए हैं। अब उनके मन में भी दुविधा के सवाल आ जाते हैं। अगर हाईकोर्ट को डिसीजन लेती है तो यहाँ से फिर एक केस होगा और ऐसे में सबसे बड़ा दिक्कत होगा सातवीं, आठवीं, नौवीं जेपीएससी का, जिसका जनवरी महीने में निकलने के आसार हैं। चूँकि हाई लेवल कमेटी अपनी रिपोर्ट कैबिनेट को सौंप चुकी है, कैबिनेट इस पर निर्णय लेने वाली है और अगर छठी जेपीएससी में किसी प्रकार की दुविधा आ जाएगी तो थोड़ा लंबा खिंच जाएगा। फिलहाल जनवरी महीने में विज्ञापन निकलने के पूरे संकेत हैं और झारखंड की सरकार जेपीएससी को ले लेकर ही सबसे ज़्यादा चिंतित है, सबसे ज़्यादा सीरियस भी है और वो चाहती है कि सारी परीक्षाएं को वो टाइम पर ले ले जो जेपीएससी लेने वाली है। इसलिए जेपीएससी से जुड़े हुए जो भी स्टूडेंट हैं वो चाहें तो हमारे साथ जुड़ करके वो तैयारी कर सकते हैं, ऑनलाइन या स्टडी मटेरियल मंगा सकते हैं या फिर विनय आईएएस अकैडमी dot com के नाम से telegram channel है, इसमें जुड़ करके आप फ्री में स्टडी मटेरियल देख सकते हैं और करेंट इवेंट आपको प्रतिदिन अप टू डेट मिलता रहेगा। तो ये आपके लिए बहुत अच्छा फ़ायदा होगा। अब आपको हम ये जानकारी दे दें कि इस समय में खबर ये भी आ रही है कि झारखंड में परीक्षा को लेकर सुगबुगाहट है, वहीं jtet को लेकर सरकार समीक्षा बैठक कर रही है। जो सबसे नई समीक्षा बैठक हुई है, इस पर हमारी बातचीत जो 2016 के कार्यकारी अध्यक्ष बनाए गए हैं अपनी कमेटी की jtet वाले के मोहम्मद अफरोज आलम, उनसे बातचीत हमारी हुई। उन्होंने कहा है कि समीक्षा बैठक में ये तय की गई है कि उन्हें मौका दिया जाएगा और काउंसलिंग पर बात की जा रही है। उन्होंने यह भी बताया कि इस बैठक में दूसरी परीक्षा लेने पर विचार नहीं किया जा रहा है, बल्कि jtet जो लोग उत्तीर्ण किए हैं 2016 में उन्हें सीधी काउंसलिंग करवाने के लिए ध्यान दिया जा रहा है। और प्राथमिक और उच्च प्राथमिक स्कूल में चूंकि सीटों के मुकाबले दो बाई तीन से अधिक पद रिक्त हैं, तो शिक्षा विभाग के साथ झारखंड के सीएम की समीक्षा बैठक लगातार चल रही है और इसमें स्टूडेंट्स के अनुपात में कितना टीचर होना चाहिए इसमें भी देखा जा रहा है। इसके मुताबिक पर्याप्त टीचर नहीं है और चौंसठ हजार एक सौ चौंतीस स्वीकृति पद के मुकाबले इकतालीस हजार चार सौ छः कार्यरत शिक्षक हैं। इसलिए इतनी बड़ी संख्या में आरटीआई के मापदंड के अनुसार इन शिक्षकों की नियुक्ति हो जानी चाहिए। तो तीस हजार प्राथमिक और उच्च प्राथमिक प्रतिबंध को जोड़ने की अनुमति देंगे। मध्य विद्यालय की शिक्षा में झारखंड में चौदह हजार निन्यानवे शिक्षक हैं, सोलह हजार छः सौ अस्सी टीचर की वर्तमान में नियुक्ति खाली है। 2021 के सत्र में ये सारी चीज़ें होंगी। तो मोहम्मद अफरोज आलम ने झारखंड अब तक न्यूज़ को जो चीज़ें प्रोवाइड कराई हैं उसमें उन्होंने कहा है कि सरकार के साथ उनकी बातचीत एकदम पॉजिटिव हुई है और 2016 वाले को आश्वासन मिला है कि उनकी जो नियुक्ति होगी ये नियुक्ति सीधी काउंसलिंग के तौर पर होगी। हालांकि हम तक जो पूर्व में सूचना आई थी उस सूचना के मुताबिक दूसरी परीक्षा लेने की बातचीत की गई थी, जो पुरानी सरकार ने अपने पत्र में जो पिछले साल जो पुरानी सरकार थी और वो मैंने पिछले साल के पिछले साल में तो उसने अक्टूबर महीने में एक विज्ञापन के तौर पर निकाला था और उसमें कहा था कि दूसरे एग्जाम लिया जाएगा, लेकिन मोहम्मद अफरोज आलम ने सीधे तौर पर इसे नकारा है और कहा है कि जो नियुक्ति होने वाली है इसमें सरकार ने आश्वासन दिया है कि 2016 टेट वाले को ही इसमें मौका दिया जाएगा सीधे काउंसलिंग के तौर पर। 2013 का इसमें कोई भी जिक्र नहीं हो रहा है। हालांकि 2013 के पास भी पचास हज़ार स्टूडेंट इंतजार कर रहे हैं। वहीं दूसरी ओर नए टेट की तैयारी कर रहे स्टूडेंट्स को जनवरी में विज्ञापन मिल सकता है और मार्च अप्रैल महीने में जाकर के नई टेट हो सकती है। इसके लिए भी आप हमारे साथ जुड़ करके स्टडी मटेरियल ले सकते हैं या फिर सीधी तैयारी में लग सकते हैं। देखिए, सरकार की ओर से देरी हो सकती है किसी भी एग्जाम को लेकर के, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपकी तैयारी अगर अच्छी होगी, भले आपको परीक्षा में पढ़ने के लिए दो ही महीने का समय मिले, लेकिन आज से अगर आप तैयारी में लगेंगे तो आप एक सीरियस कैंडिडेट बनेंगे और परीक्षा जरूर से आप पास कर जाएंगे। इसके साथ साथ बता दें कि रांची में मेधा सूची को लेकर जिला पुलिस बहाली 2015 वाले छात्र द्वितीय मेधा सूची को लेकर आंदोलनरत हैं। अभी तक किसी प्रकार का ठोस आश्वासन नहीं मिला है। पंचायत सचिव के स्टूडेंट भी इंतजार में खड़े हैं, लेकिन सरकार बार बार दोहरा रही है कि सोनी कुमारी पर जब तक कोई जजमेंट नहीं आ जाती है वो कुछ भी करने में असक्षम महसूस करेंगे। इसलिए इस समय में ये दोनों एग्जाम को लेकर के सरकार क्या कहती है ये देखना होगा। वहीं चालक वाले जो एग्जाम हुआ था जेल कारा का, उनकी रिजल्ट भी अभी तक नहीं आई है और सिविल कोर्ट वाली जो परीक्षा हुई थी उसका रिजल्ट भी पेंडिंग है झारखंड में। हालांकि दोनों अध्यक्ष जो नियुक्त हुए हैं जेएसएससी में और जेपीएससी में, दोनों को कहा गया है कि जितने एग्जाम पेंडिंग हैं उनको जल्द से जल्द क्लियर किया जाए, जो रिजल्ट पेंडिंग है उसको भी क्लियर किया जाए। मुख्यमंत्री अपनी साख बचाने के लिए किसी भी सूरत में जनवरी में वैकेंसी निकालना चाहते हैं। सोनी कुमारी का एक बार अगर जजमेंट आ जाता है तो ऐसे में जो समस्या आ रही है, जो एग्जाम को लेकर के जो टीजीटी वाली बहाली हुई है वो क्लियर हो जाएगी और सीजीएल का रास्ता साफ हो जाएगा। तो झारखंड में पिछले कई वर्षों से वैकेंसी नदारत है, स्टूडेंट्स परेशान है, सारे लोगों को पता है, सोशल मीडिया में सिर्फ यही चीज़ देखने को मिलती है। इसलिए अब सरकार के ऊपर दबाव काफ़ी ज़्यादा है और जनवरी में मुख्यमंत्री ने संकेत दे दिया है कि जनवरी में वैकेंसी निकाली जाएगी। हालांकि कई लोगों ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लिखा है कि ऐसा कई बार बोला गया है कि समीक्षा हो रही है, वैकेंसी आ रही है, बीच बीच में सरकार बोलती है लेकिन होता कुछ भी नहीं है, चाहे किसी भी स्तर की वैकेंसी हो। लेकिन इस बार हमें जो पता चल रहा है कि मुख्यमंत्री काफ़ी सीरियस हैं और स्वयं से वो पूरी चीज़ों की मॉनिटरिंग कर रही है। फिर भी आपको एक महीना कम से कम इंतजार करना पड़ेगा जिसमें पता चलेगा कि वास्तविक रूप से क्या सच्चाई है। हमारे साथ आप जुड़े रहिएगा।
लगातार आपको जानकारी हम देते रहेंगे अलग अलग मुद्दे का, विश्लेषण का। और जो लोग घर बैठ कर के करंट इवेंट देखना चाहते हैं वो telegram channel Vinay I S academy dot com पर जाएंगे अथवा हमारी वेबसाइट है विनय आईएएस अकैडमी dot com. इसके अलावा झारखंड का प्रतिदिन की जो घटनाक्रम को देखना चाहते हैं उसके लिए झारखंड अब तक न्यूज़ चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेंगे अथवा अब तक न्यूज़ डॉट लाइव में आप वेबसाइट पर जाकर सारी घटनाक्रम को देखते रहेंगे। हमारे साथ जुड़ने के लिए आप सभी का एक बार फिर से शुक्रिया, धन्यवाद।